भाई और बहनों, राम राम। कैसे हैं आप? अब दिवाली आ रही है और मेरी तरफ से आज से ही अग्रिम शुभकामनाएं। भगवान आपके घर में लक्ष्मी रखे, भगवान आपके घर में खुशियां लाए, यही मेरी कामना है। आप खुश रहेंगे तो मैं खुश रहूँगा। तो भाइयों, दिवाली खूब आनंद से मनाना और दिवाली मनाते वक्त थोड़ा सा गफलत करते ही पटाखे वगैरह जो होते हैं, कपड़े जला देते हैं या कोई शरीर का अंग जल जाता है, ध्यान से पटाखे चलाएं, बच्चों का भी विशेष ध्यान रखें। और जो भी मिठाई बने, अगर आप मुझे अपना मानते हो तो कुछ मिठाई मेरे लिए भी भेज देना। तो आज मैं आपको एक ऐसा वीडियो लेके आया हूँ कि आप गफलत करते रहते हैं, ध्यान नहीं देते। क्या होता है कि आपके पेशाब के अंदर झाग आने लग जाते हैं और आप उसको ध्यान नहीं देते। लेकिन विशेष ध्यान देने की बात है कि आपके पेशाब में झाग क्यों आ रहे हैं। थोड़ा सा सफ़ेद कलर का पेशाब होगा और उसमें झाग आएंगे, झाग आएंगे और झाग में चिकनाई होगी। ये मानिए कि आप इसको गफलत में ना लें और ये सोचिए कि इसके अंदर क्या है, तुरंत चेक करवा लें। ज़्यादा झाग निकलने का मतलब है कि आपके पेशाब में प्रोटीन की मात्रा आ रही है, बाहर निकल रही है। हमारे शरीर का अंदर जो प्रोटीन बन रहा है, खाद्य पदार्थों से बन रहा है, वो प्रोटीन हमारे शरीर में लगने की बजाय पेशाब के साथ बाहर आ रहा है। तो आपको अगर ऐसा लगे कि आपके पेशाब में झाग आ रहे हैं, काफ़ी झाग आ रहे हैं, और जैसे ही आप पेशाब करते हैं, जैसे वॉशरूम में जाके पेशाब करते हैं तो सिंक के अंदर देखेंगे तो झाग पूरा बनेगा झाग, और उसके बाद में वो झाग ख़त्म नहीं होंगे और धीरे धीरे ख़त्म होंगे तो एक चिकनाई की परत सी ऊपर आ जाएगी। तो ये मानना कि आपके प्रोटीन की मात्रा पेशाब के ज़रिए निकल रही है और वो आपके कमज़ोरी का कारण है। और अगर इस पे समय रहते ध्यान नहीं दिया गया तो ये बहुत बड़ा घातक सिद्ध हो सकता है। आप तुरंत लैब में जाइए और वहाँ पे टेस्ट कराइए, वन प्लस है, टू प्लस है या थ्री प्लस है। ये ध्यान रखने की बात है कि अगर टू प्लस से ज़्यादा आपके झाग में चिकनाई है और प्रोटीन निकल रहा है तो ये आपको घातक हो सकता है। तो इसके लिए मैं आपको रख रखाव भी बता रहा हूँ और एक आपको नुस्खा भी बताऊंगा जिससे आपके ये झाग निकलने और बंद हो जाएंगे और बार-बार पेशाब आना बंद हो जाएगा। जब हमारे प्रोटीन की मात्रा निकलेगी तो बार-बार हमें पेशाब भी आएगा, ये भी ध्यान रखने की बात है।
तो सबसे पहली बात कि आप देर से पचने वाला भोजन है उसको नहीं करना है। इतना हल्का भोजन लें कि इधर खाएंगे और थोड़ी देर बाद में वो पचना शुरू हो जाएगा, ऐसे भोजन लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ महसूस होगा। सब्जियों में आप कुछ सब्जियां ऐसी होती है जैसे अरबी की सब्जी है या फिर कटहल की सब्जी है, ऐसी सब्जी भी आपको नहीं खाना है। अगर ऐसी सब्जी खाएंगे तो आपके और ज़्यादा इस बीमारी का फैलाव होगा और प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में आपके निकलेगी। आप ड्राई फ्रूट चाहे किसी प्रकार का है खा सकते हैं, ड्राई फ्रूट खाइए, आपको कोई मनाही नहीं है, लेकिन भोजन करें तो एकदम हल्का और सुपाच्य भोजन जो जल्दी पच जाए ऐसा भोजन करना है। बाज़ार में बिकने वाली नमकीन वगैरह या फिर पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह ऐसा कुछ नहीं खाना आपको। आपको दूसरी बात कि आपको दिन में प्रचुर मात्रा में पानी पीना है, चाहे एक लीटर से डेढ़ दो लीटर तक आप पानी डेली का पी सकते हो। अभी सर्दी आ रही है इसलिए पानी हमें कम अच्छा लगता है और हम पानी भी कम पीते हैं, लेकिन प्रचुर मात्रा में चाहे थोड़ा-थोड़ा करके ही पियो। हमें दिन में डेढ़ से दो लीटर पानी चौबीस घंटे में पीना ज़रूरी है। हम कुछ लोग जो अपने घर के अंदर गाय भैंस रखते हैं, दूध जिनके होता है, अगर आप दूध पीते हैं तो अकेला दूध गर्म करके नहीं पीना और दूसरी बात दूध को गरम-गरम नहीं पीना। जब वो गुनगुना रह जाए तो उसको पीना है और पीते वक्त कोई भी चीज़ उसके साथ आप खा सकते हैं, चाहे चार बिस्किट खा लीजिए या फिर आपके घर में रोटी पड़ी है तो वो खा लीजिए, यानी कुछ न कुछ दूध के साथ में लेना है, खाली दूध आपको नहीं पीना है। और इस बीमारी को ठीक करने के लिए मैं आपको एक नुस्खा बता रहा हूँ, बहुत जल्दी आपकी ये बीमारी ठीक होगी। आपको क्या करना है कि सुबह उठते ही पांच छुआरे लेने हैं, जिसको खारक भी कहते हैं, खजूर भी कहते हैं, सूखे हुए खजूर जो होते हैं उनको छुआरा बोलते हैं। पांच छुआरे लेने हैं और गुठली उनकी निकाल देनी है और वो पांचों छुआरे आपको सुबह सुबह उठते ही खा लेने हैं। ये आप कम से कम पंद्रह से बीस दिन करेंगे तो आपके शरीर से निकलने वाला प्रोटीन बंद हो जाएगा और आप स्वस्थ हो जाएंगे। और अगर समय रहते आप चेते नहीं तो ये मानिए कि आपके शरीर में बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, क्योंकि प्रोटीन हमारे शरीर से निकल जाएगी तो हमारे शरीर में फिर बचने वाला कुछ भी नहीं है। इसलिए ये नुस्खा आप मेरा करके देखें और करने के बाद में फिर मुझे कमेंट करके बताएं कि कितने ठीक हुए हैं या नहीं हुए हैं। ऐसा सब कुछ मुझे बताना है। मैं दोबारा से फिर आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं दे रहा हूं और मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।